तीन राज्यों में करारी हार के बाद में कांग्रेस महागठबंधन के साथ में एक बार बैठक करने वाली है। अभी
देखिए वो क्या होता है कि दो, तीन, चार या दस चोर मिलकर एक शहर को लूटने गए थे। जब लूटने गए तो लूट के माल पर क्या है, लूटने से पहले ही जो है लड़ाई हो गई। लड़ाई इतनी भयंकर हुई कि उन्होंने तय किया कि नहीं, हम तो अकेले अकेले अलग अलग करके लूटेंगे। लूटने घुस गए। जब लूटने घुसे तो जनता ने पकड़ लिया। जनता ने पकड़ा, मारा पीटा, जेल में डाल दिया, सारे एक ही जेल में चले गए। तो लगा कि अब क्या करें, अब तो लूटने का बेहिसाब नहीं है, दीवारों पर पोस्टर लग गए, तो फिर से इकट्ठे होकर लूट का प्रयास करेंगे। लेकिन जनता उनको जानती है, वो इकट्ठे आए, वो अलग अलग होकर आए, चाहे वो अपना रूप बदल कर आए, चाहे वो वो ये वो जनेऊ पहन कर आए, चाहे वो तिलक लगा कर आए, लेकिन वो हैं वही।
नमस्कार, मैं हूं केशव मालान। तीन राज्यों में प्रचंड जीत के बाद में भाजपा उत्साह में है, भाजपा के कार्यकर्ता उत्साह में हैं। मोदी जी के स्वागत में कल कार्यक्रम रहा, लेकिन अब 2024 के रास्ते को लेकर के अब सवाल खड़ा होता है। आज इसी खास मुद्दे पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं शिवम त्यागी जी। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका। लेकिन कल हमने देखा कि मंच पर जो एक लाइन लिखी गई, हम सपने नहीं हकीकत बुनते हैं, इसलिए सब मोदी को चुनते हैं। क्या मैसेज देने की कोशिश की गई?
वही जो लिखा हुआ है, मुझे लगता है उसमें मैसेजिंग की कोई, उसमें कोई if and but हमने लिखा ही नहीं हुआ। जिस तरीके से लिखा हुआ था, जिस तरीके से सारी चीज़ें हुई हैं, जिस तरीके से चुनाव के परिणाम आए हैं, जिस तरीके से इस प्रदेशों में तमाम जनता ने सिर्फ और सिर्फ मोदी जी की गारंटी को माना है। इस देश में गारंटी देने वाले लोग बहुत हैं जो आते हैं गारंटी का नाम देकर और जाते हैं घोटाला कर कर। उन लोगों को छोड़कर भारतीय जनता पार्टी को, आदरणीय प्रधानमंत्री जी को चुना है राज्यों ने, चाहे वो छत्तीसगढ़ हो, चाहे वो राजस्थान हो, चाहे वो मध्य प्रदेश हो, और चाहे बेहद शानदार प्रदर्शन रहा हो हमारा तेलंगाना में। इस देश में सिर्फ एक ही गारंटी चलती है, वो है आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी की गारंटी। इस देश में एक ही नेता के वादों पर जो है देश विश्वास करता है, वो है प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी। और मैं मानता हूं कि जिस तरीके का मैंडेट आया है, भव्य मैंडेट आया है, ये सबके लिए एक बेहद सुखद खबर है और बहुत अच्छे तरीके से चीज़ें हुई, चुनाव हुए, और जो विपक्षी थे उनको कहीं पर भी मुझे लगता है कि शायद पूरी तरीके से ही चुनाव को पढ़ने में विफल रहे।
हम बात करें मध्य प्रदेश की, तो मध्य प्रदेश में कैसे देखते हैं, क्योंकि 18 साल से लगातार शिवराज सिंह चौहान की सरकार है और कहा जाता है कि एंटी इनकम्बेंसी एक हो जाती है, लेकिन यहाँ तो एक तरफा माहौल दिखा हमें।
भारतीय जनता पार्टी के समय में कोई एंटी इनकम्बेंसी नहीं होती। कल देश के प्रधानमंत्री ने कहा भी, अगर आप लोगों के लिए काम करते रहेंगे तो कभी आपको एंटी इनकम्बेंसी का सामना नहीं करना पड़ेगा। अगर आप गरीब के लिए काम करेंगे, आप महिला के लिए काम करेंगे, आप किसान के लिए काम करेंगे, आप युवा के लिए काम करेंगे, देश में इस देश के प्रधानमंत्री जी ने कहा कि सिर्फ चार जातियां हैं, उनके लिए अगर आप काम करेंगे तो मैं नहीं मानता, और भारतीय जनता पार्टी भी ऐसा नहीं मानती कि कोई एंटी इनकम्बेंसी होती है। आप गुजरात देख लीजिए, आप 2019 में जब चुनाव हुए थे तो लोग कहते थे कि भारी एंटी इनकम्बेंसी है, नरेंद्र मोदी जी को बड़ी मुश्किल होगी, ये हुआ, पिछली बार से ज़्यादा सीटें लेकर आए। अब की बार जो बात, जिस तरीके से चुनाव घटित हुए हैं और जिस तरीके से प्लानिंग है और जिस तरीके से चीज़ें हैं, 24 के लिए भाजपा है तैयार और अब की बार 400 पार। तो मैं मानता हूं कि अगर आप जनता के लिए, आम लोगों के लिए, महिलाओं के लिए, बहनों के लिए, सबके लिए काम करेंगे तो कहीं ना कहीं रिजल्ट्स आपके फेवर में होंगे ही। दूसरी तरफ अगर पार्टियां जो हैं सिर्फ काम करेंगी नेगेटिविटी पर, नेगेटिव कैंपेन पर, नकारात्मकता पर, देश की संस्कृति पर चोट करेंगी, सनातन पर चोट करेंगे, देश के प्रधानमंत्री को तुच्छ भाषा में मतलब निचले स्तर की गालियां देंगे, भद्दी भद्दी गालियां देंगे, तो माफ कीजिए जनता आपको बर्दाश्त नहीं करेगी। आप नरेंद्र मोदी जी को एक गाली दीजिए, जनता आपको पलट कर कितने वोट आपसे छीन लेगी, आप उसका अंदाजा इन राज्यों के चुनाव से लगा सकते हैं, जिस तरीके से तमाम चीजें हुई। लेकिन अंत में एक बात सुखद रही कि कहीं ना कहीं अब उनको भी समझ में आ रहा होगा कि जो जो किया वो सब उल्टा पड़ा।
लेकिन राजस्थान में हम देखें तो राजस्थान में जिस हिसाब से रिवाज जो कायम रखा है उसकी वजह में क्या मानते हैं कि रिवाज कायम रहा, यही वजह है कि मोदी का जादू ही चला है।
देखिए, राजस्थान एक बहुत ही शांत प्रदेश रहा है, शूरवीरों का प्रदेश है, लेकिन बावजूद उसके जिस तरीके से गहलोत जी ने तमाम विषयों पर उनकी सरकार फेल रही, मतलब आप सोचिए माँ पद्मावती के राज्य में महिला सुरक्षित नहीं है, उनकी खुद की विधायक कहती है कि हमारी ही कोई नहीं सुनता, हमारी एफआईआर नहीं होती, महिला उत्पीड़न में जो है राज्य सबसे नंबर वन पर है। इसके अलावा अगर बात करें तो जिस तरीके से महंगाई का हाल रहा, जिस तरीके से केंद्र ने जो है टैक्सेस कम किए डीजल पेट्रोल पर सब जगह हुए, लेकिन श्री गंगानगर में सबसे ज़्यादा महंगा पेट्रोल मिलता रहा, जिस तरीके से बेरोजगारी का आलम वहां पर रहा, जिस तरीके से सांप्रदायिकता एक बहुत बड़ा विषय बनी, तुष्टिकरण में आकर जिस तरीके से आए दिन राजस्थान में दंगे पे दंगा पे दंगा होता रहा, कहीं ना कहीं लोगों ने ठाना। और मैं मानता हूं कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट विषय है। एग्जाम्पल और बहुत सारे मॉडल स्टेट्स आपके सामने होंगे, स्टेट्स छोड़ दीजिए, आप देश को ले लीजिए। 2014 से पहले इस दिन में क्या हाल रहता था और आज क्या हाल है, कोई भी घटनाएं हैं कितनी स्तर तक जाकर गिरी हैं। कहीं ना कहीं अगर आप पूरी तरीके से फेल हो जाएंगे तो जनता तो जवाब देगी, और उन सबसे ऊपर आदरणीय प्रधानमंत्री जी का चेहरा। मैं मानता हूं कि एक अलग ही लेवल का जो है विश्वास, जो है ट्रस्ट जो है जनता के बीच में है, एक अलग ही लेवल का भरोसा है आदरणीय प्रधानमंत्री जी में, एक अलग ही लेवल की वो दीवानगी जो होती है वो है, वो कहीं ना कहीं बहुत महत्वपूर्ण विषय, बहुत रोल प्ले किया उसने। और इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो नीतियां जो हैं, जब आप प्रोमिसेस और डिलीवरी को किसी हद तक बिल्कुल सेम लेवल पर ले आते हैं तो जनता आपको पसंद करती है। आप प्रोमिसेस करें देना, आप गारंटी कार्ड लेकर आए देना, आप लोगों को मतलब तमाम तरह के, अभी पिछले दिनों मैंने देखा था गौरव वल्लभ एक खड़े होकर एक उसमें रैली में शायद कह रहे थे कि हम आपको जो है उसके लिए क्या बोलते हैं, जो शमशान के लिए ज़मीन देंगे। तो मुझे लगता है इस तरह की चीज़ें जो हैं, आप चुनाव जीतने के लिए तुष्टिकरण में इस तरीके से घुस जाएंगे, इस स्तर तक घुस जाएंगे, तो कहीं ना कहीं जनता तो जवाब देगी, और जनता ने दिया भी है।
छत्तीसगढ़ में क्या देखते हैं, क्योंकि भाजपा को भी शायद भरोसा नहीं था जिस हिसाब से वहां पर एक फुल बहुमत में सरकार आई है।
नहीं, भाजपा को भरोसा था। मैं अभी सुबह कल मतलब सुबह दस बजे एक चैनल पे था, मतलब नौ बजे ही चैनल पे था, तो वहाँ पर दो राज्यों, नौ साढ़े नौ बजे तक दो राज्यों को तो ठीक ठाक था, तीसरे का छत्तीसगढ़ का नहीं आ रहा था। तो मैंने उनसे कहा कि आप अभी साढ़े ग्यारह तक रुकिए, ये आंकड़े बिल्कुल इसके ऑपोजिट होंगे। वजह है, आप देखिए ना, जिस तरीके से घोटाले हुए, सबसे पहले तो महादेव ऐप सबसे बड़ा विषय है। आप महादेव ऐप से घोटाला करके पैसा तो कमा सकते हैं, बहुमत आपको भगवान महादेव ही दिलाएंगे, जीत आपको वही दिलाएंगे, आपको अंततः उन्हीं के चरणों में जाना पड़ेगा सब कुछ लेने। एक तो ये, और दूसरा ये भी कि पहले महादेव ऐप का घोटाला, फिर उसके प्रमोटर का आकर ये कहना कि भाई हमने इनको 509 करोड़ रुपए भूपेश बघेल को दिए हैं, चाहे 5 करोड़ से ज़्यादा का कैश जब्त होना, चाहे शराब में घोटाला हो जाना, चाहे गोठान में घोटाला हो जाना, चाहे गोबर में घोटाला, मतलब गोबर खरीद में भी घोटाला हो गया। कमाल की बात तो ये है, ये लोग आते हैं गारंटी का नाम लेकर, फिर से मैं वही कहता हूं, और जाते हैं घोटाला करके। विषय बहुत साफ है, चाहे फिर वो आपको याद होगा एस सी एस टी आदिवासी बच्चों का जो है नग्न होकर प्रदर्शन करना था, घेराव, वो जब असेंबली का घेराव करने आ रहे थे तो उनको रोक कर उल्टा उनको पीटा और उन्हीं पर केसेस लगा दिए। चाहे तमाम तरह की ऐसी चीज़ें हैं जो वहां पर हुई। बघेल जी ने मतलब जिस तरीके का माहौल एक बनाया हुआ उन्होंने बनाया हुआ था उन्होंने मीडिया फ्रेंडली, सबको ये लगता ज़रूर था, तमाम जो मीडिया वाले थे सबको लगता था कि हम चुनाव जीत रहे हैं बघेल, और बघेल को बड़ा मतलब कहते थे बहुत ईजी केक वॉक है, कंफर्टेबल विन है। लेकिन ग्राउंड पर विषय कुछ और था, ग्राउंड पर ये सारी परेशानियां थी, ग्राउंड पर ये चीज़ें थी, ग्राउंड पर दिक्कतें थी, उसी का परिणाम है। और कहीं ना कहीं छत्तीसगढ़ में हम पंद्रह साल रहे, पंद्रह साल के बाद पाँच साल में ही छत्तीसगढ़ की जनता को समझ में आ गया कि कांग्रेस वाले तो विकास नहीं करेंगे। जिस तरीके से इन्होंने छत्तीसगढ़ को सिर्फ एटीएम की तरह इस्तेमाल किया, पैसा चाहिए छत्तीसगढ़ सरकार से ले आइए, पैसा चाहिए छत्तीसगढ़ से ले आइए, काम कुछ करना नहीं है, वेलफेयर उनको देना नहीं है, मतलब कसम खाकर आए थे कि शराब बंद करेंगे, उसमें घोटाला कर लिया और नकली शराब और न जाने क्या क्या। मैं मानता हूं ऐसी सरकार और खासतौर पर कांग्रेस का जो माइंडसेट है किसी भी राज्य में सरकार में आने के बाद, लूट वाला जो माइंडसेट है वो अब जनता को एक्सेप्ट नहीं है, जनता अब उस पर भरोसा नहीं करती।
लेकिन modi का जादू तेलंगाना में कैसे कमजोर पड़ गया?
बिल्कुल कमजोर नहीं पड़ा। हमारा दो हज़ार अट्ठारह में वहाँ अप्रॉक्सीमेटली सात परसेंट वोट शेयर था। जब हम 2019 में वहाँ पर एक सीट थी हमारी, जब हम 2019 में वहाँ पर पहुंचे तो हमारे चार सांसद बने और अप्रॉक्सीमेटली उन्नीस परसेंट वोट शेयर हुआ। अगर मैं विधानसभा के हिसाब से बात करूं तो हमारा वोट शेयर भी बढ़ा और एक से हम सीधा आठ सीटों पर पहुंचे हैं। मैं ऐसा मानता हूं कि जब आप किसी भी राज्य में आते हैं, चुनाव जीतना और लड़कर आगे बढ़ना एक प्रोसेस है जिसमें धीरे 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 आप आगे बढ़ते हैं। तेलंगाना में भी कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी का प्रदर्शन अच्छा रहा। हाँ, हम इसको और बेहतर कर सकते थे और बेहतर करेंगे और इसके अविस्मरणीय रिजल्ट्स आपको 2024 में भी देखने में आएंगे। और उनको तेलंगाना में जिन्होंने सरकार बनाई है उनको पता भी है ये बात बहुत अच्छी से, और तमाम तरह की ऐसी चीज़ें रही, लेकिन अंततः ये साफ है कि रिजल्ट्स बहुत शानदार रहे। और इस देश में अटक से लेकर कटक तक और कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक कोई ऐसी जगह है नहीं जहां पर modi का जादू नहीं चलता। लोग मैथमेटिक्स में घुसे होते हैं, लोग गना you know जोड़ घटा करते रहते हैं, इकट्ठे होते रहते हैं, सब चीज़ें करते रहते हैं। चुनाव मैथमेटिक्स का नहीं, केमिस्ट्री का खेल है। और भाई यहाँ लॉजिक से ज़्यादा मैजिक चलता है और मैजिक भी सिर्फ एक ही व्यक्ति का चलता है, वो है आदरणीय प्रधानमंत्री जी।
चुनाव परिणाम आने से पहले वर्ल्ड कप हारने के एंड मौके पर राहुल गांधी ने प्रधानमंत्री के लिए पनौती जैसे शब्द का इस्तेमाल किया था।
मुझे लगता है कि इससे ज़्यादा गिरा हुआ कोई स्तर हो नहीं सकता। आप एक प्रधानमंत्री के बारे में बात करते हैं, मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ। इंदिरा जी एक बार गई थी एक गेम में और वहाँ पर किस तरह के हालात हुए थे, भारतीय टीम हार गई थी और बावजूद उसके जो है कोई ऐसी बात नहीं हुई। और भी बहुत सारे प्रधानमंत्री बहुत सारे गेम्स देखने जाते हैं या फिर बहुत सारे नेता जाते हैं। आपने कभी आज तक ऐसा देखा कि किसी को ऐसा कुछ कहा गया हो? नहीं। खेल का विषय है, खेल में जब 140 करोड़ लोगों की भावनाएँ लगी हों तो कम से कम उस समय तो उसमें तो आप राजनीति मत करिए। अगर आप वहाँ पर भी राजनीति करेंगे तो आपको भुगतना पड़ेगा। और ये सच है, नरेंद्र मोदी जी को एक गाली आप दीजिए, उसका बदला नरेंद्र मोदी जी के बिहाफ पर जनता लेती है और ये हुआ है और ये मान भी रहे। वो अलग बात है कि कांग्रेसी प्रवक्ता आजकल टीवी पर आकर एक्सेप्ट नहीं करेंगे, मजबूरी है उनकी, वो कैसे कर लें, लेकिन वो इस बात को जानते बहुत अच्छे तरीके से हैं कि जो उन्होंने किया है वो उनके लिए कितना खतरनाक और कितना उल्टा साबित हुआ है, उनसे बेहतर कोई नहीं जानता इस बात को।
मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़, आप कैसे देखते हैं कि तीनों में वहाँ के जो सीएम हैं या फिर जो जिम्मेदार हैं वह उसके लिए जिम्मेदार हैं या राहुल गांधी की वजह से ये हार की वजह है?
देखिए, राहुल गांधी तो हमारे स्टार प्रचारक हैं ही हैं, उसमें तो कोई, मैं उसको कैसे डिनाई कर सकता हूँ? भाई एक आदमी ने, जिस आदमी ने हमें नौ साढ़े नौ साल तक हमारा साथ दिया, हम तो चाहते हैं कि और बीस साल तीस साल वो वहीं पर रहें और ऐसे भारतीय जनता पार्टी को जीतने में मदद करते रहें। लेकिन चाहे वो राज्य सरकार की नीतियाँ रही हों, चाहे वो एक कार्यकर्ता, विधायक, सांसद, मंत्री, मुख्यमंत्री और फिर उसके बाद सांसद हो गए, उसके बाद तमाम संगठन के लोग हुए, राष्ट्रीय अध्यक्ष, गृह मंत्री, प्रधानमंत्री, सबका एक प्रयास रहा, सबने कलेक्टिवली दिन रात जो मेहनत करी। और आपको याद होगा तीन महीने पहले लोग कहते थे कि मध्य प्रदेश में BJP की पचास सीटें भी नहीं आएंगी, छत्तीसगढ़ में लोग हमें कहते थे कि हम कहीं हैं ही नहीं आसपास में। तीन महीने में इतना ट्रांसफॉर्मेशन कैसे? कहीं ना कहीं इलेक्शन जो पढ़ा जा रहा था वो बिल्कुल गलत था। लोगों के दिल और दिमाग में चीज़ें बहुत क्लियर थी कि किसको वोट करना है, कहाँ वोट करना है, कैसे वोट करना है, और वो रिजल्ट्स में रिफ्लेक्ट हुआ। एक होता है कि छोटी जीत हो, सीटों के हिसाब से इतनी प्रचंड जीत होना और 18 साल बाद सरकार का इस तरीके से रिपीट करना, ये बहुत आसान काम है नहीं। ऐसे रेयर ही एग्जाम्पल्स आपको मिलेंगे। एक लंबे समय तक देश में जब सिर्फ कांग्रेस हुआ करती थी, बस वही एक दौर रहा है। उसके बाद से अगर मैं बात करूं, नब्बे के दौर के बाद से अगर मैं बात करूं खासतौर पर, तो आपको कोई ऐसी इतनी बड़ी बड़ी जीत और इतने लंबे समय तक चलने वाली जीत बहुत ही कम देखने को मिलेंगी।
तीन राज्यों में करारी हार के बाद में कांग्रेस महागठबंधन के साथ में एक बार बैठक करने वाली है। अभी
देखिए, वो क्या होता है कि दो, तीन, चार या दस चोर मिलकर एक शहर को लूटने गए थे। जब लूटने गए तो लूट के माल पर क्या है, लूटने से पहले ही जो है लड़ाई हो गई। लड़ाई इतनी भयंकर हुई कि उन्होंने तय किया कि नहीं, हम तो अकेले अकेले अलग अलग करके लूटेंगे। लूटने घुस गए। जब लूटने घुसे तो जनता ने पकड़ लिया। जनता ने पकड़ा, मारा पीटा, जेल में डाल दिया, सारे एक ही जेल में चले गए। तो लगा कि अब क्या करें, अब तो लूटने का बेहिसाब नहीं है, दीवारों पर पोस्टर लग गए, तो फिर से इकट्ठे होकर लूट का प्रयास करेंगे। लेकिन जनता उनको जानती है, वो इकट्ठे आए, वो अलग अलग होकर आए, चाहे वो अपना रूप बदल कर आए, चाहे वो वो ये वो जनेऊ पहन कर आए, चाहे वो तिलक लगा कर आए, लेकिन वो हैं वही।
जो इस देश में इन चुनावों से पहले लगातार देश देश की संस्कृति को गाली दे रहे थे, लगातार भाई को भाई से, जात को जात से लड़ाने की कोशिश कर रहे थे, ये वही लोग हैं। हो सकता है कि 24 से पहले थोड़ी बुद्धि भगवान ने दी हो जिसकी उम्मीद कम है, क्योंकि भगवान को तो वो मानते ही नहीं, उनको आशीर्वाद ही नहीं, लेकिन अगर थोड़ी सी बुद्धि दी है तो मुझे लगता है कि वो फिर से रूप बदल कर आने की कोशिश करेंगे, लेकिन जनता उनसे ज़्यादा बेहतर उनको जानती है। और अब उनको भी शायद ये समझ में आ रहा होगा, वो अलग बात है कि लोकतंत्र है, कोई हार मानने को तैयार होता नहीं। 2024 ऐसा लग रहा है जैसे राइटिंग ऑन the wall है। पूरे देश में आप भी घूमते हैं, आप भी लोगों से मिलते हैं, समझते हैं, तो आपको खुद ही लोग कह देते होंगे कि भाई मोदी जी की कोई बराबरी नहीं है। और ये तो विपक्ष वाले भी कहते हैं कि लोकसभा और विधानसभा में फर्क होता है चुनाव वोटिंग पैटर्न में। जब मोदी जी का डायरेक्ट चुनाव नहीं था तो तब जनता का इतना प्यार है, तो जब डायरेक्ट होगा, जब वोट सिर्फ उन्हीं को जाएगा, तो सोचिए किस स्तर का मतलब एक वोटिंग होने वाला है, किस स्तर की सीटें आने वाली हैं। वो सब जानते हैं, उनके पास ना चेहरा, ना नीति, ना नीयत, देश को तोड़ने का जो उनका एजेंडा है वो इस समय तो सक्सेसफुल नहीं हो सकता,
नहीं लगता कि 2024 के लिए महागठबंधन एक चुनौती है आपके लिए?
बिल्कुल भी नहीं लगता। मैं मानता हूं कि मैंने फिर से वही कहा कि राजनीति में लॉजिक से ज़्यादा मैजिक चलता है और जिस तरीके से मैथ से ज़्यादा केमिस्ट्री चलती है। देश की जनता प्रधानमंत्री जी के प्रति जिस तरीके से आशान्वित है, जिस तरीके से समर्पित है, इन लोगों के कहीं पर भी कोई जगह नहीं है। आप मुझे एक चीज़ बताइए, पहली बात तो ये कि अगर ये साथ होते तो चुनाव में उसका असर दिखता आपको, चुनाव में साथ होते, क्योंकि खुद की हर किसी की महत्वाकांक्षाएं इतनी ज़्यादा हैं। अखिलेश जी को प्रधानमंत्री बनना है, ममता जी को प्रधानमंत्री बनना है, लालू जी के बेटे को मुख्यमंत्री बनना है, इसके अलावा और जितने भी लोग हैं, स्टालिन चाहते हैं मेरा कहीं मौका मिल जाए तो और भी अच्छी बात है, केजरीवाल चाहते हैं मेरा कहीं मौका लग जाए तो और भी अच्छी बात है, तमाम लोग हैं, सबको प्रधानमंत्री बनना है। लेकिन प्रधानमंत्री वो बनता है जिसको जनता बनाती है। सब इकट्ठे होने से पहले, वैसे तो मैं ऐसा मानता हूं कि शायद इकट्ठे ही ना हो पाए, लेकिन अगर हो भी गए, जनता को इससे कोई बहुत ज़्यादा फर्क पड़ता नहीं है। क्योंकि अब आपने चुनाव ये वाले देखे होंगे, इन चुनावों में कोई उनके पास कोई विजन है क्या? आज भी आने वाले समय में 24 में बस उनसे पूछे क्या करना है, मोदी जी को हटाना है, संविधान बचाना है, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। आपको अपने बेटे, आपको अपने भतीजे, आपको अपनी कुर्सी, आपको अपनी ताकत, अपना पैसा, अपनी सत्ता, ये सब बचानी है। देश नहीं बचाना उन्हें, उन्हें सब ये बचाना है और उसके लिए वो मिलकर सब जो भी प्रयास कर सकते हैं वो करेंगे। लेकिन जो देश के साथ हैं, जो देश के लिए हैं, जो देश को समर्पित हैं, सरकार वही आती है। और भारतीय जनता पार्टी और आदरणीय प्रधानमंत्री जी के लिए फिलहाल तो मुझे लगता है जनता 10-15 साल तक इधर उधर देख ही नहीं रही है। 24 तो मैं मानता हूँ शायद उन्होंने भी, वो अलग बात है बोलेंगे नहीं, 24 तो उन्होंने भी मन मन में गिव अप कर ही दिया होगा, उनको भी पता है कि वो नहीं है वहां पर।
तो मान लिया जाए कि तीनों राज्यों ने चौबीस का रास्ता साफ कर दिया है,
मैं मानता हूं 24 का रास्ता पहले भी साफ था, हम उसको लेकर पूरी तरीके से आशान्वित थे, लेकिन हाँ, जनता ने जो प्यार दिया, जनता ने जो जीत दी, जनता ने जो प्रचंड बहुमत दिया, जनता ने जो विश्वास दिखाया, जहां हम सरकार में नहीं थे, जनता ने वहां हमारे वादों को माना कि भारतीय जनता पार्टी और प्रधानमंत्री जी बेहतर कर सकते हैं।
गारंटी।
जहां हम सरकार में थे वहां पर भी हमारी गारंटी को माना गया कि सरकार ने काम अच्छा किया है और आगे भी अच्छा करेंगे। तो इससे साबित होता है कि गारंटी तो इस देश में सिर्फ एक ही आदमी की चलती है और किसी का तो सबका कहना है और किसी पर कोई विश्वास करता नहीं है फिलहाल।